Hello everyone, how are you all? I hope you all are well. So welcome to the Nova classes. Let's make learning easier. तो आज boardexam के लिए मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाया हूं जो आपके इलेवेंथ ऑफ मार्च के पेपर में छपने वाला है। ठीक है, तो देखते हैं क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन क्या है, under root five is the irrational number. ये एवरी boardexam में ये क्वेश्चन आपका पेपर में आता जरूर है। क्वेश्चन चेंज हो सकता है बट पैटर्न आपका यही रहेगा। तो आज हम इसको सिंपल तरीके से समझेंगे, आपके दिमाग में ऑटोमेटिकली ये फिट हो जाएगा, बस ध्यान से देखना। देखो, प्रूफ करना है कि under root five is irrational number, तो हमें प्रूफ करना है कि ये एक irrational नंबर है। तो irrational नंबर का मतलब क्या होता है कि हम इसको ए अपान बी के फॉर्म में नहीं लिख सकते। तो जब हम ए अपान बी के फॉर्म में नहीं लिख सकते, यही हमें प्रूफ करना है। तो इसके लिए करना क्या होगा, हम मान लेते हैं, एक कॉन्ट्राडिक्शन लेते हैं कि भाई ये जो अंडर रूट फाइव है वो एक रैशनल नंबर है। अंडर रूट फाइव क्या है, एक रैशनल नंबर है। तो जब अगर ये रैशनल नंबर है, आप सोच लो, अगर ये रैशनल नंबर है तो हम क्या कर सकते हैं बेटा, इसको हम ए अपान बी के रूप में लिख सकते हैं, क्योंकि रैशनल नंबर क्या होता है, a number which can be represent in the form of p upon q, so that is called rational number. तो ये अंडर रूट फाइव को हमने एज्यूम, एज्यूम किया है, एक कॉन्ट्राडिक्शन लिया है कि ये एक रैशनल नंबर है, तो हमने क्या किया, ए अपान बी लिख लिया। अगर ये रैशनल नंबर है तो ए और बी क्या होने चाहिए, को प्राइम। को प्राइम का मतलब होता है कि इनमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए। ठीक है, एजम्पशन हमने माना है कि ये एक रैशनल नंबर है, तो अगर अंडर रूट फाइव को रैशनल नंबर मान लेते हैं तो ये क्या होगा हमारा ए अपान बी, और ए अपान ए और बी क्या होगा हमारा को प्राइम। को प्राइम का मतलब क्या होता है, इसमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होगा। तो ये हमारा कॉन्ट्राडिक्शन हो गया। तो हमने क्या किया, क्रॉस मल्टीप्लाइड कर लिया, तो under root five B equal to A होगा। तो यहाँ पे अगर हम दोनों, अ, साइड्स का स्क्वायर करें, यहाँ पे दोनों साइड्स का स्क्वायर करें तो अंडर रूट फाइव बी का स्क्वायर करोगे, ए का स्क्वायर करोगे तो क्या हो जाएगा, five B square equal to A square. तो यहाँ पे क्या होता है, fundamental of theorem of arithmetic में क्या होता है कि अगर कोई वैल्यू है ए स्क्वायर अगर फाइव से डिविजिबल है तो ए भी फाइव से डिविजिबल होगा। ये हमारा कंट्री, अ, इक्वेशन नंबर वन है। अगर ए स्क्वायर फाइव से डिविजिबल होगा तो ए भी फाइव से डिविजिबल होगा, इसका मतलब है कि ए एक हमारा फाइव आ गया। ठीक है, तो सेम अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे हम वैल्यू, अ, एज्यूम कर लेंगे कि मान लो कोई एक सी कोई दूसरा इंटीजर है और हम यहाँ पे एक एजम्पशन लेंगे ए इक्वल टू क्या ले लेंगे, फाइव सी। तो जब a equal to five C ले लेंगे तो इसी a equal to five C की वैल्यू कहाँ हम पुट अप करेंगे, यहाँ पे, यानी इस ए के स्थान पे हम क्या लिख दें, फाइव सी लिख दें, और ये फाइव बी स्क्वायर यहीं पे डायरेक्ट हम लिख दें। तो जब हम स्क्वायर करेंगे तो five B square equal to five का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, ये सी, और B square equal to five C square. तो ये जो सेम कंडीशन यहाँ पे हमने किया है वही कंडीशन यहाँ पे भी कह देंगे कि अगर बी स्क्वायर फाइव से डिविजिबल हो जा रहा है तो बी क्या होगा? एल्सो डिविजिबल बाय फाइव, यानी बी भी किससे डिवाइड होगा? फाइव से। ये इक्वेशन नंबर टू। तो जब हम इक्वेशन नंबर वन और टू को अगर देखते हैं तो हमें क्या मिलता है बेटा कि ए और B have a common factor five. तो जब ए और बी में कॉमन फैक्टर है, जबकि हमने क्या माना था कॉन्ट्राडिक्शन, हमने ये माना था कि ये ए और बी क्या होना चाहिए, को प्राइम होना चाहिए, कॉमन फैक्टर नहीं होने चाहिए। बट यहाँ पे हमारा जो एजम्पशन था, जो कॉन्ट्राडिक्शन था, वो क्या था, गलत था। यहाँ तो कॉमन फैक्टर आ गया। तो जब हमारा कॉमन फैक्टर आ गया तो हम लिख सकते हैं कि this contradiction is arisen because our incorrect assumption, यानी हमने इनकरेक्ट एजम्पशन लिया था, इसलिए ये कॉन्ट्राडिक्शन यहाँ पे अराइजन हुआ है, जहां पे दोनों में कॉमन फैक्टर सेम मिल रहा है। तो जब हमारा कॉन्ट्राडिक्शन ही रॉन्ग हो गया तो क्या कह सकते हैं, under root five is irrational number. ठीक है, अगर हमने कह दिया कि ये, ये क्या है, पेन है, बट ये पेन तो नहीं, ये क्या निकला, दूसरा कुछ निकला। जब दूसरा कुछ निकला तो ये क्या हो गया हमारा मार्कर। तो एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, एग्जाम में छपने वाला है। सो थैंक यू, जय हिंद, all the best for your board exam.